नमस्ते से स्रेकाल सलाम and hello to my beautiful people out there, मैं श्री आप सब की श्री आज फिर से एक नए रिडिंग के साथ आप सब की सामने हाजर हूँ टैरो विश्री टिपल वन में आप सब का तहरी दिल से स्वागत है, कैसे हैं आप सब? आज फिर से आप लोगों के लिए मैं सीरीज लेकी आई हूँ आपके राश्री फल की सीरीज जोडियक साइन्स, सन, मून, राइजिंग जैसे आप देखते हैं वैसे ही आपको चेक करना है नेक्स्ट फिफ्टीन देज आपका कैसे बीतने वाला है 16th में, 31st में, जैसे आप कमफरेटिबल है वैसे देखें अपने नाम के एक अगरते हैं तो वैसे देखें डेट और बर्थ के एकॉ हमेशा चेक करते हैं वैसे ही आपको चेक करना है जरूरे नहीं है जो guidance मिलती है उसे जरूर follow करें ताकि इस टाइम का जो positive outcome है उसको आप रसीव कर पाओ okay start करते हैं without wasting a time hello to my cancers kirk rashi sun moon rising अगर आपकी है तो welcome to your reading हम check करेंगे आपके love life और professional life 16th may to 31st may क्या कुछ expected है collective reading है general reading है आपको इतना ही दिमाग में रखना है सब कुछ आपके साथ मैच करें यह जरूरी नहीं है जो भी चीजें आपके साथ मैच करती है उसे as guidance जरूर रखें और बाकी का बातियों के लिए छोड़ दें okay so without wasting a time let's check कि क्या आपके love life में expected time please guys मेरे करक राशी वाले viewers के partners की feelings मेरे करक राशी वालों के लिए क्या होंगी डिवाइन इस टाइम पर 16th में to 31st में मेरे करक राशी वाले viewers की पाशनर्स की फीलिंग क्या होंगी वन्मा ताम जीस three of wands, king of swords eight of cups five of cups and eight of swords four of swords my goodness क्या है मेरे विवर्स की फीलिंग्स अच्छन क्या रहेंगे डिवाय उंके पार्णर्स की तो वर्ट्स मेरे विवर्स की फीलिंग्स और उनके अक्शन क्या होंगे eight of swords दोने के नची से में one more time please okay so abhi abhi कुछ लोग का कुछ लोग की fight conflicts हुए है argument हुए है और separation हुआ है मुझे ऐसा लग रहे है my goodness energy क्या है डिवायने सश्टे की energy क्या है औरीवायने सश्टे की इवायने please guide energy क्या है स्वरोष्टे की औरीवायने और्याइज्टे की ज्वायने one more time please so sorry for the background noise laziness क्या चीज़े अलग कर सकते हैं डिवाइन को भी क्रेटिविटी सो कैंसर्स आपके पार्टनर के साइंस जो मुझे दिख रहे हैं Aries, Leo, Sagittarius, Libra Aqueuris, Gemini, Cancer, Scorpio, Pisces मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी आप दुनों की बीश लड़ाई या फिर कोई कॉए हैं जिसके चलते सप्रेशन आया है और बहुत एक डूसर से मुवाण करने के कोशिश करें दुनों ऐसा लग रहा है आपके पार्टनर जो हैं बहुत दिन तक, फिलिंग से ऐसी है कि ये आपका वेट जरूर कर रहे है खड़े हो के, ये इचार हैं कि आप आएं और सौरी बोले और चीजों को ठीक करें हील करें चीजों को ऐसा इनको लग रहा है और आपका वेट करके इनसान खड़े है फिलिंग इनके ऐसी है कि ये आपके साथ बहुत दूर का रिष्टा देखते हैं मतलब बहुत दूर फ्यूचर देखते हैं आपके साथ, ठीक है बहुत सारे इनके ख्वाइश आपको लेके जरूर है ऐसा दिख रहा है मझे बहले पॉसिबल है चाह नहीं है लेकिन फिलिंग इनके जरूर ऐसी है ठीक है ये इनसान जो हैं ऐसा दिखा रहे हैं कि खुश है ये, इनको कोई जरुद नहीं है, आपकी ऐसा दिखा रहे होंगे भी आपको ये, ये दिखाएंगे इस टाइम पे, ठीकि आपको, कि ये खुश है, आपकी जरुद इनको नहीं है, इन्होंने आपको अपने राई से कट आफ कर दिया है, ये मुवाउन कर रहे हैं, और ये मुवाउन करने की कोशिश भी कर रहे हैं, ये चाहते क्या हैं, ये मुवाउन करना चाहते हैं, लेकिन कर नहीं पा रहे हैं, क्योंकि इनकी जो हालत खराब है, ठीक है, ये ग्रीफ में हैं और चुपा रहे हैं, अपने दर्द को आप से चुपा रहे हैं, लॉस की ए रहा है ठीक है और बहुत ट्राप्ट फील कर रहे हैं इनको आसा लग रहा है यह नहीं कर पाएंगे यह ना मुवान कर पाएंगे आपसे ना यह आपके साथ इस रिश्टे में रह पाएंगे ना यह आपको कमिट्मेंट दे पाएंगे ना यह आपके साथ फ्यूचर में आगे बढ़ पाएंगे, शो इनको बहुत सरी ऐसे विचार इनके दिमाग में है, कि इनको लग रहे हैं, कि कहीं फस गए हैं, जहांसे निकल नहीं पाई रहे हैं, ठीक है, इनको ऐसा लग रहे हैं, भूशन गए, भी आपको ऐसा दिखाएंगे, एनसां आप से मोवाँन करने की गैसा यह नहीं रेंगे इंधर लगाएंगे तो यह हील होंगे यह यहने डेंड रिलाकस कर रहें अब रिप्लाइम नहीं और नहीं करेंगे कुँछी आपको इनका बॉन्ड वहन होता है वह फिल आपके साथ दुम आदी है आपके इनर्जी आप container feel कर रहे हो आपको यह सा लग रहाए कि आप ना इस रिष्टे पर रह पारे हो ना इस रिष्टे से मुवांड खर पारे हो ना किसी और को आप चांस दे पारे हो और ना ही इस इस इनसान की जो feelings है जो और पास की जो memories है ना ही वे आपके दिमाग répondre आपको तो आप बहुत trapped feel कर रहे हो, आपको ऐसा लग रहा है कि ना आप इनको commitment दे सकते हैं, ना इस इंसान के साथ move on कर सकते हैं, ना कुछ कर सकते हैं, ऐसा लग रहा है आपके लिए रिश्टा खतम हो गया है, आपको ऐसा लग रहा है enough is enough और इस पे मैं effort नहीं लगा सकती या लगा आपनी codependence is को फील करोगे इस टाइम, neediness को अपने आप हील करोगे अपने चक्रास पर काम करोगे मुझे इस इस तर्ण्सफर्म आप जरूर हो रहे हैं या होंगे इस टाइम मुझे ऐसा लग रहा और अब आप सरेंडर कर रहे हो इस रिष्टे को ऐसा लग रहा है मैंचे ठीक है अब हमेशा ऐसा होता होगा कि यह आप जाते होंगे इनको मनाने के लिए चीजों को ठीक करने के लिए या फिर हील करने के लिए इस रिश्टे को इस बार आपको लग रहा है कि आप नहीं जाओगे भले आपके मन में प्यार बहुत है इनके लिए ठीक है लेकिन आप अपने प्यार को छुपा रहे हो दबा रहे हो आप नहीं दिखा रहे हो इनका अपना प्यार बहुत प्यार है, बहुत इंतजार है इनका कि इनसान आयों चीज़ों को ठीक करें लेकिन आप दिखा नहीं रहे हैं इनकों कि आपके दिल में प्यार है इनके लिए ठीक है? एक मौका आप जरूर देना चाहते हो इस रिश्टे में और और एक मौका बहले आपने बहुत मौके दिये हैं और चीज़े ठीक नहीं हुई है लेकिन फिर से एक मौका आप जरूर देना चाहते हो ऐसा लगता है आप भी इस इनसान के साथ अपना फ्यूचर देखते हैं बहले वो पॉसिबल हो चाहे नहीं हो लेकिन फ्यूचर जरूर देखते हैं आपको पता है कि यह चीज़े जो भी खराब हुई अभी वो जरूर ठीक होगी कभी न कभी और लेकिन अभी अभी के लिए आपके मनसे जो है ये चीज़ए ये इंसाने निकल गए है और अभी के लिए ये रिश्टा करेगा है ऐसा ल लेकिन काम नहीं कर रहे हैं क्या चीज़ें आप दुनों को एक साथ लेका सकती है अभी अवेर्नेस अपने अंदर की मस्कुलाइन और फबनाइन एनरजी को बैलन्स करने की जरुवत है जो कि मैं जो दिख रहा है दोनों जो एकदम कूली अगर छोड़ दे रहे हैं इस रिष्टे को काम नहीं कर रहे हैं अगर अपने उपर भी अपना ट्रांस्फरमिशन अगर नहीं कर रहे हैं तो यह चीज़ें आप दुनों को दूर कर देंगे पूसरे से ठीक है इस टाइम अपनी क्रियेटिविटी पे कि आपके परसन कुछ ऐसा हो सकता है जैसे कि यहनों फाइट कॉन्फरेक्स कुछ हो सकता है आप दुनों के बीश में और चीज़ें इतनी सही नहीं होंगी इसलिए इस टाइम पे अपने उपर काम करें मुझे लग रहे हैं कि आपकी तरह से आप रिष्टा को खतम करोगे और यह इनसान बहुत परिशान होंगी आपके डिसिजन से मुझे ऐसा लग जाए है जो हस्बंड वाइफ है मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत जोर से लड़ाई जगणा हो सकता है आप दुनों के बीच ठीक है इसलिए इस टाइम अपनी एनर्जी पे काम करें अपनी उप ऐसा लग रहा है मुझे क्रश के लिए आप देख रहे हैं तो इस टाइम आपके क्रश रहे हैं मुझे प्रपोस करते नहीं दिख रहे हैं उनके इनर्जी बहुत डाउन रहेंगी और कुछ ऐसा होगा कि आप समोगान करने के कोशिश करेंगे इनसान आपको भी ऐसा हुए हो ऐसा देख रहा है मुझे लेकिन इस टाइम आपके लाइफ में कोई ऐसे इंसान के एंट्रि मुझे नहीं दिख रहे है ठीक है यह फुर्स और आपको वेट करना पड़ सकता है ऐसा लग रहा है मुझे है सो यस यह हैपकी लग लाइफ हम चेक करेंगे आपकी ओव क्या आउटकम रसीव करेंगे मेरे करकराश्री वाले प्लीज डिवाएं प्लीज काई डिवाएं मैं दिए एंजल्स टॉप्र में प्लीज वान मोर ताइम प्लीज कि एंद स्जें एंप डिए, ऑ्लीज एंगे म καाईएं कैसा अ स्भाइप प्लोगषण के चीज़ वाले ओने क्रेवश्या प्लीज़ब टक्रिशा लेलечение मुझे झेख रहे हैं कि आप जो हैं बहुत कॉंफिदेंश होने वाले हैं बह। बहुत अट्राक्टिव होने वाले हैं आपका और चेंज होने वाला है ठीक है इस टाइम आप मल्टी टास्किंग करेंगे बहुत ज़दा एंथुजियास्टिक रहेंगे किसी भी काम को करने किला पीछे नहीं हटोगे आप में गजब का एक और अभी रहेगा ठीक है बहुत ज़दा चीजों को यूनों कैसे बताऊं प्राक्टिकली और इमोशनली बैलेंस्ट अभी आप देखोगे अपने अंदर अपने आप में संपूर्ण जैसे कहते हैं कि कि किसी के और जरुद ने कि कोई इंसान आए और आपको कम्प्लीट करें किसी भी चीज में किसी की जरुद आपको पड़े ऐसा नहीं होगा अकेले ही सब कुछ हैंगे ऐसा एक जीज़ों को यह नए चीज खरीदना सजाना डेकुरेट करना ऐसा बहर अगर आप जॉब कर रहे हैं और अधर आप आपको करना ऐसी एक एनरजी आपकी रहेगी बहूत इंत्यूजियसटिक बहुत कश्जिय करें ठीक है ऐसा लग रहे है और बहुत सरह अड्मायस और कर रहे हो अपने आपको मैंने आना कि आप multi-tasking करने वाले हो आप ले रहे हो ऐसा लघ रहा है जो कि आपको बताती है smart को करने के लिए आईडियास को यूज करें smart work करें hard work नहीं आपको smart work करने की ज़रूत है इस ताइम बहुत ज़्यादा एक साथ काम अगर आप कर रहे हैं मुल्टी टास्किंग अगर आप कर रहे हैं एक प्लान बनाएं कि कौन से काम में आपको कितना समय देना है और उस प्लान के अकॉर्डिंग ही आप काम करें अपने उपर ऐसे स्ट्रेस्ट ना ले ज्यादा इनुन तो कि कुछ लोग के लिए और कुछ लोग कुछ लोग कि यहां है जो मेन पॉस से गोथ एक कि लिए हो घथर दो झ्छांग के है तो फाथ मैलिना किसम है ऐसा बख़कष रिए literature को जुड़ूर दिखाएं ठिक है इसको घर पे ना रखके मतलब यह उसा होता है सोच के घर पे ना रखें इसमें आपको अपने सेहत पर ध्यान के जुर्श है अगर आसा कुछ है तो ठीक है ऐसा देख रहा है मुझे यस ये दिख रहा है मुझे ओवर ऑप्स्टेकल किया है ऑप्स्टेकल मुझे आपके फैमिली में दिख रहा है वोके फामिली में या फिर लवलाइफ में अबस्टेकल दिख रहा है, इसके वजह से, या फिर रिस्क आप नहीं रेना चाहते हैं इसके वजह से, सुच चाहते हैं बहुत कुछ हैं लेकिन आप रिस्क लेना नहीं चाहते हैं तो यह ऐसा हो सकता है कि कहीं आपको एक्ष्ण लेना है और आप नहीं ले रहे हो या फिर आपको अपने foundation पर काम करना है वहाँ आप नहीं कर रहे हो तो यह आपके love life में भी हो सकता है और आपके overall life में भी हो सकता है कि आपको अपने foundation पर काम करना है stability पर काम करना है जो कि आप नहीं कर रहे हो आप risk नहीं ले रहे हो ठीक है यह obstacle आपकी अभी outcome क्या receive करोगे आप एक spiritual growth दिख रहे है मुझे ठीक है spiritual lesson आप learn करोगे इस time मुझे यह outcome दिख रहे है आपके लिए कुछ clarity आपको ज़रूर मिलेगी और यह full moon तक मिल सकती है आपको next full moon तक आपको मिल सकती है ऐसा लग रहे है जहां आप stuck है जहां आपको समझ नहीं आ रही है चीज़े कैसे work आप चीज़े कैसे आगे जाएंगी यह आप stuck है आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं मुवान नहीं कर पा रहे हैं रुक नहीं पा रहे हैं आपको समझ नहीं आ रही है जहां क्लियार्टी आपको मिलते जरूर दिख रही है ठीक है ऐसा लग रहा है बहुत जदा करीजी सब आपको जरूर मिलेगा ऐसा देख रहा है मजे द्यूटिफ़ जो कि जरूर मेलेगा आपके लव लाइफ में ऐसा देख रहे है फुलfled फिल करोगे आप मेनीफेस्ट करने की जरूरा है जो चीज़े ठीक नहीं हो तो क्योंकि आपकी जो एनर्जी है वत हाई प्रेस्टस की है तो spiritually कहीं न कहीं आप ग्रोग कर रहे हो ऐसा लग रहे है spiritually ग्रोग कर रहे हो और पावस भी आपको मिल रहे हैं जो कुछ इंटुशन आपको आते होंगे जो कि सही होते होंगे सब्सक्राइब आप मनिफेस्ट करें जो कि बहुत पावफुल होंगा क्यों मनिफस्टेशन ठीक है गाईडन संदेख लिते हैं दिवाइन कया गाईज करना चाहते हैं आपको प्लीस गाई अगी आँजिस प्लीस काईज प्लीज काई आ चैन सर्फ देर पस्न लाइप दिवा divine order do what you feel is right and important lesson is unfundly you are you already know the answer you sick just what you know आपको बहुत सारे intuition अभी इन्टुशन आपको guide कर रही होगी आपकी, क्योंकि आपकी energy जो है, वो high priestess के energy है आपकी, आपको आपकी intuition guide कर रही होगी, लेकिन आप अपनी intuition को trust नहीं कर पा रहे हैं, आपको ऐसा लग रहे है कि illusion तो नहीं है, लेकिन आपको अपनी intuition को trust करने की जुरत है, जो answer आप मांग रहे हो भगवान से, वो answer आप already जानते हो, तो उस पर trust करें, ठीक है, अभी के लिए वही answer, उसको trust करें, ऐसा लग रहे है मैंजे, So yes, this is all I have for you, my dear cancers, I hope कि कुछ guidance आपको मिली हो एस reading से, मिली है तो ऐसे like और share करें, चैनल पर पहली बार अगर आए हैं, तो red button को जरूर से click करें, bell notification को जरूर से on करें, बने हमारे Paris is all family का हिस्सा, मैं मिलती हूँ, आप लोगों से next reading में, तब तक के लिए मस रहें, वैस रहें, खुश रहें, अपना बहुत सारा ध्यान रखें, अपनों को ध्यान रखें, God bless you all.